नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आपका स्वागत है। दरअसल सीएम ashokgahlot के परिवार में छह सदस्य हैं। उनकी पत्नी सुनीता, बेटा वैभव, बहू हिमांशी, एक पोती और बेटी सानिया, जिसकी शादी मुंबई के एक बिजनेसमैन परिवार में हुई है। गहलोत जहां प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं तो उनके बेटे भी राजनीति में आ चुके हैं। वह इस समय rajasthan क्रिकेट संघ के अध्यक्ष भी हैं। इतने बड़े राजघराने की बहू होकर भी एकदम साधारण जिंदगी जीती है और उन्होंने राजनीति से भी दूरी बनाकर रखी हुई है। लेकिन वह पति और ससुर को चुनावों में जिताने के लिए प्रचार प्रसार भी करती हैं और साथ ही साथ जनता से वोट भी मांगती हैं। हिमांशी अपने सोशल वर्क के लिए खास पहचान रखती हैं। जयपुर rajasthan में सियासी उठापटक जारी है। पिछले दिनों से देखा जा रहा है कि सीएम ashokgahlot और डिप्टी सीएम रह चुके sachinpilot के बीच में राजनीतिक घमासान युद्ध चल रहा था, लेकिन अब यहां पर इस rajasthan के राजनीतिक घमासान युद्ध के बीच में ED की एंट्री हो चुकी है। इस बीच हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री के परिवार के बारे में जो बहुत ही कम लोग जानते हैं, खासकर उनकी बहू हिमांशी गहलोत के बारे में, आखिरकार वह क्या काम करती हैं। हिमांशी गहलोत एक एनजीओ चलाती हैं, वह उसकी डायरेक्टर भी हैं। उनके एनजीओ का नाम इन्वेटिंग हेल्पिंग हैंड सोसाइटी है, जो कैंसर पीड़ित बच्चों की मदद करता है। इतना ही नहीं, वह गरीब बच्चों की पढ़ाई में मदद करता है। वह गरीब छात्रों के लिए रोजगार की ट्रेनिंग भी देती है। उन्होंने इस एनजीओ की शुरुआत साल 2019 में की थी। पिछले साल हिमांशी कैंसर के ट्रीटमेंट के चलते अपने बाल गंवा चुकी लड़कियों के लिए हेयर डोनेशन कैंपेन चलते चर्चा में रह चुकी हैं। Vaibhavgehlot और हिमांशी की शादी आज से 15 साल पहले यानी कि देखा जाए तो 2005 में हुई थी, जब Vaibhav Sunlight car rental services नाम की कंपनी के मालिक थे। बता दें कि हिमांशी ने rajasthan के पोद्दार मैनेजमेंट कॉलेज से एमबीए की पढ़ाई की है। साथ ही हिमांशी ने जोधपुर के केएन गर्ल्स कॉलेज से ग्रेजुएशन किया है। इसके अलावा स्कूलिंग की पढ़ाई भी जोधपुर के स्कूल से हुई है। वैभव की साली यानी हिमांशी की बहन गरिमा पंवार आईएएस अफसर है। गरिमा पंवार ने यूपीएससी 2017 एग्जाम दिया था, जहां उनकी 212वीं रैंक बनी थी। हिमांशी गहलोत पेंटिंग में भी अच्छी खासी पहचान रखती हैं। वह अपने शौक को समय-समय पर पूरा भी करती रहती हैं।
बता दें कि यहाँ पर Vaibhavgehlot rajasthan क्रिकेट संघ के अध्यक्ष का चुनाव जीते थे। स्वागत में बेटी अपने पिता को मिठाई खिलाकर बधाई देती नजर आ रही है। इसी बीच यहाँ पर आपको बता दें कि rajasthan के सीएम के बेटे Vaibhavgehlot पर ED की नजर पैनी हो गई है। यहाँ पर पेपर लीक मामले में ED का बड़ा आरोप है और अब यहाँ पर वैभव की पत्नी हिमांशी गहलोत भी ED की नजरों में आ गई है और कहा यह भी जा रहा है कि आने वाले समय में, यानी कि rajasthan के विधानसभा चुनाव से पहले Vaibhavgehlot की पत्नी हिमांशी गहलोत पर ED अपना शिकंजा कस सकती है। क्या यहाँ पर गहलोत परिवार के ऊपर भी आफत आन पड़ी है? जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में आजम खान का परिवार सलाखों के पीछे, क्या इसी तरह गहलोत परिवार भी सलाखों के पीछे जाता नजर आ सकता है? ऐसी रिपोर्ट के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।